नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
आप इसे जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से जोड़ सकते हैं। देखिए, डेमोक्रेटिक decentralisation इंडिया में कई बार ऐसा आर्ग्यूमेंट दिया जाता है कि सही तरीके से वर्क नहीं कर रहा है। डेमोक्रेटिक decentralisation जहां पर गवर्न करने की पावर को जो लेयर ऑफ गवर्नमेंट्स है उनमें डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है, सेंटर, स्टेट और जो लोकल गवर्नमेंट है उनमें। तो decentralisation जितना ज़्यादा होता है, ऐसा माना जाता है कि लोगों का गवर्नेंस में से उतना ज़्यादा है। आज 25 साल बीत चुके हैं जब सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पास किए गए थे। सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के जरिए पंचायत को गठित किया गया था और पंचायती राज की स्थापना की गई थी, जबकि सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के जरिए नगर पंचायतों की स्थापना की गई थी, जिसके बाद बहुत बड़ी मात्रा में पावर्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज को जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट हैं उनको सौंप दिया गया। माना तो ये जा रहा था कि इसके बाद ये सरकारें लोगों के प्रति ज़्यादा अकाउंटेबल होंगी, लेकिन बहुत कम प्रोग्रेस देखी जा रही है। डेमोक्रेटिक पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो हर पाँच साल में बत्तीस लाख लोगों के रिप्रेजेंटेटिव लोकल लेवल पे चुने जाते हैं। हर पाँच साल में उनका चुनाव होता है। उनसे लोगों की बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन होती है, उनकी बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग भी होती है जो लोग उन्हें चुनते हैं। लेकिन जमीनी स्तर पर क्या होता है, ग्राउंड पर क्या होता है? देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक ये कहा गया कि कुछ अधिकार और शक्तियां लोकल गवर्नमेंट्स को सौंप दी जाएंगी, उनका डिवोल्यूशन कर दिया जाएगा। डिवोल्यूशन कर देने का मतलब सिर्फ इतना नहीं है कि आपने काम सौंप दिया, अब वो कर पाएं अथवा ना कर पाएं, जिम्मेदारी खत्म, ऐसा नहीं है। देखिए, अब जब आप लोकल लेवल पे गवर्नेंस को डिफाइन करने का प्रयास करें तो इसका मतलब साफ है कि जो लोकल गवर्नमेंट्स हैं वो जो भी कानून हैं उनके दायरे में रहते हुए अपने फंक्शंस को अच्छी तरीके से परफॉर्म करें और उसके लिए उन्हें पर्याप्त मात्रा में फाइनेंशियल ग्रांट की आवश्यकता पड़ती है, टैक्स हैंडलिंग की आवश्यकता पड़ती है। अब जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो करते क्या हैं, वो टैक्स अवेल करने की या टैक्स गैदर करने की अथॉरिटी लोकल गवर्नमेंट्स को देते नहीं हैं। कई सारे सब्जेक्ट्स हैं जिन पर सेंट्रल गवर्नमेंट को अधिकार है कि वो लोकल गवर्नमेंट्स को अधिकार दे सकते हैं कि वो टैक्स गैदर करे, लेकिन ऐसे अधिकार वो उनको देते नहीं हैं। उनके पास इनफ स्टाफ भी नहीं होता जो उनके साथ जो आधारभूत रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, जो बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, उनको पूरा कर सके। और इन्हीं आधारों पर यह कहा जाता है कि जो लोकल गवर्नमेंट्स हैं वो अपने वोटर्स के प्रति रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ना कि अपने हायर लेवल के डिपार्टमेंट के प्रति। लेकिन वास्तविक अर्थों में ऐसा कुछ भी होता नहीं दिख रहा। आखिर हम कहाँ गलत जा रहे हैं? क्या ये पूरा सिस्टम इस तरीके से डिजाइन किया गया कि ये फेल हो जाएगा?
कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट की बात करते हैं। जब हम बात करते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट के मुताबिक जो पंचायत और म्यूनिसिपैलिटीज़ हैं उन्हें हर पाँच साल पर इलेक्ट किया जाएगा, साथ ही साथ जो स्टेट्स हैं, जो राज्य हैं, वो उन्हें कुछ जिम्मेदारियां और कुछ अधिकार सौंप देंगे जो कि लॉ के मुताबिक मैंडेट किए गए हैं। तो क्या जो डिज़ाइन है, जो ये पूरा मैकेनिज्म डेवलप किया गया है, उसमें कहीं प्रॉब्लम आ रही है? अगर आप और ध्यान से देखें इस पूरे मैकेनिज्म को तो आपको ये बात समझ में आ जाएगी कि अगर आप इंडिया की पॉलिटिकल और सोशल हिस्ट्री की बात करें तो ये ठीक है कि स्टेट्स को ये अधिकार दिया जाए कि वो लोकल लेवल पे अपना गवर्नेंस खुद ही हैंडल करें। ये ज़रूरी है क्योंकि बहुत लंबे समय तक हमने देखा ब्रिटिशर्स का एरा था, एक सेंट्रलाइज्ड पावर हुआ करती थी जो पूरे स्टेट्स को या इंडिया के हर रीजन को रेगुलेट किया करती थी। ग्रास रूट लेवल की जो प्रॉब्लम्स थी वो रह जाती थी। इन्हीं बातों को संज्ञान में लेकर स्टेट्स को यह अधिकार दे दिया गया कि आप देखिए कि लोकल सेल्फ गवर्नमेंट कैसे वर्क करेंगी। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। मतलब अगर आप ये कहें कि स्टेट्स को यह अधिकार नहीं दिया जाना चाहिए था तो ये उचित नहीं होगा। इस बात को जस्टिफाई करने के लिए आप फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन की रिपोर्ट का हवाला दे सकते हैं, जिसे स्टडी किया गया सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च के द्वारा, जो ये दिखाता है कि स्टेट्स ने, लगभग सभी स्टेट्स ने फॉर्मली जो अधिकार, मतलब कुछ स्पेसिफिक एरियाज में जो अधिकार हैं वो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट्स को सौंप दिए हैं। पांच कोर फंक्शंस हैं जो लगभग हर राज्य ने लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को सौंप दिए हैं, like water supply, sanitation, roads and communication, street light provision और कम्युनिटी स्टेट का जो कम्युनिटी एसेट्स हैं उनका मैनेजमेंट। ये अधिकार लगभग हर स्टेट ने लोकल गवर्नमेंट्स को सौंप दिए हैं। Then where is the problem? आखिर एक्चुअली में प्रॉब्लम है कहां? प्रॉब्लम है फंडिंग के डिजाइन में, पैसा, that is the problem. अब इस लिहाज से प्रॉब्लम कैसे आती है? पहली प्रॉब्लम तो ये होती है कि जो पैसा लोकल गवर्नमेंट्स को दिया जाता है वो उनकी बेसिक रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए एडिक्वेट नहीं होता, पर्याप्त नहीं होता। दूसरी बात कि जो पैसा उन्हें खर्च करने के लिए दिया जाता है उनमें फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती। मतलब अगर उन्हें रोड, उन्हें रोड बनाने के लिए एक सर्टेन अमाउंट दिया गया है, आवश्यकता पड़ी है कि उसमें से कुछ पैसे का इस्तेमाल बगल में एक नाली बनाने में कर दिया जाए तो वो नहीं कर सकते, इतनी फ्लेक्सिबिलिटी उनको नहीं दी जाती। That's why ये प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ जाती है। तीसरी बात कि बहुत कम इन्वेस्टमेंट किया जाता है कि जो स्ट्रक्चर है लोकल गवर्नमेंट का उसे बेहतर किया जाए, कि वो अपने खुद के टैक्सेस गैदर करके यूजर चार्जेस के जरिए उसका इस्तेमाल अपनी गवर्नेंस की एबिलिटी को बेहतर करने के लिए कर पाएं। इसके लिए कुछ भी इन्वेस्टमेंट नहीं किया जाता। और चौथी बात जो सबसे नुकसानदेह साबित होता है वो ये है कि जो बेसिक टास्क हैं उनको भी परफॉर्म करने के लिए उनके पास इनफ जो ह्यूमन रिसोर्स है वो नहीं होता।
जो ह्यूमन रिसोर्स उनको मिलता है, उन्हें हायर लेवल के जो डिपार्टमेंट्स हैं वो हायर करते हैं, that too on deputation. Deputation का मतलब ये होता है कि सर्टेन टाइम पीरियड के लिए, दो साल के लिए, तीन साल के लिए उन ऑफिशियल्स को काम सौंपा जाता है, उसके बाद उनका कार्यकाल खत्म हो जाता है। That's why वो वहां की लोकल गवर्नमेंट के प्रति खुद को रिस्पॉन्सिबल मानते भी नहीं है। उन्हें तो ऐसा लगता है कि उनका अपॉइंटमेंट तो ऊपर से हुआ है और वो उन्हीं के प्रति रिस्पॉन्सिबल भी हैं। तो यहां पर देखिए एक ये इस तरीके से वर्टिकली इंटीग्रेटेड डिपार्टमेंट सिस्टम के तहत काम करते हैं। जो नीचे का लेवल है, जो लोकल गवर्नमेंट का लेवल है, वो मार्जिनलाइज हो जाता है। इस तरीके की प्रॉब्लम ये जो लोकल गवर्नमेंट के पूरे स्ट्रक्चर्स हैं वो फेस कर रहे हैं आज के दौर में। जो स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स हैं, अगर ये आपको प्रॉब्लम इनफ प्रॉब्लम ना लग रही हो, लग रहा हो कि नहीं ये, ये इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, तो मैं आपको थोड़ी और प्रॉब्लम्स बता देता हूं। स्टेट्स में अक्सर इलेक्शंस को ही पोस्टपोन कर दिया जाता है। मतलब ये प्रॉब्लम जो आपके सामने डिस्कस की गई वो तो है ही, समटाइम्स जो इलेक्शंस हैं उनको भी पोस्टपोन कर दिया जाता है, जबकि ये प्रावधान किया गया है कि कार्यकाल पूरा होने के छह माह के भीतर दोबारा इलेक्शन हो जाना चाहिए। 2005 में गुजरात सरकार ने अहमदाबाद कॉरपोरेशन इलेक्शंस को टाल दिया। सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई और ये कहा कि किसी भी स्थिति में जो पोस्टपोनमेंट है इलेक्शंस का लोकल गवर्नमेंट पे अलाउ नहीं किया जाएगा। उसके बावजूद तमिलनाडु में जो पंचायत इलेक्शंस हैं वो लगभग दो साल से कंडक्ट नहीं किए गए हैं। यही कारण है कि जो स्टेट है, जो तमिलनाडु है, वो फाइनेंस कमीशन की ग्रांट में भी पीछे जा रहा है। जब आपके यहाँ इलेक्शंस ही नहीं हो रहे हैं तो ग्रांट कैसे दिया जाएगा? ग्रांट तो फिर मिलेगा नहीं। तो प्रॉब्लम तो लोकल लेवल पे जो प्रॉब्लम, जो इश्यूज हैं उनके लिए हो रही है, लोगों के कंसर्न एड्रेस नहीं हो पा रहे हैं। अब सेंट्रलाइजेशन की बात करते हैं। देखिए जो सरकारें बार बार आती हैं वो कहती क्या है कि हम decentralisation लेकर आएंगे, लोकल लेवल पर लोगों को ज़्यादा अधिकार देंगे। वास्तविकता में ऐसा कुछ होता नहीं है। जो वर्तमान सरकार है उसकी भी जो सर्विस डिलीवरी का मैकेनिज्म है वो लगातार सेंट्रलाइज होता चला जा रहा है, decentralisation पे फोकस नहीं किया जा रहा है। इसके लिए चाहे वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें या फिर जो गवर्नमेंट की कई तरीके की इनिशिएटिव्स हैं वो भी सेंट्रलाइज मैनर में भी में ही इंप्लीमेंट किए जा रहे हैं। और वास्तव में जो लोकल गवर्नमेंट्स हैं वो तो उनके फ्रंट ऑफिस की तरह वर्क कर रहे हैं। आप स्मार्ट सिटी प्रोग्राम का ही एग्जाम्पल ले लीजिए, इसमें जो फंड अलोकेट किया जा रहा है उसके लिए म्यूनिसिपैलिटी का कोई रोल नहीं है, बल्कि म्यूनिसिपैलिटी के पैरेलल ही स्पेशल पर्पस व्हीकल बना दिए जाते हैं जिनको वो पूरा पैसा दे दिया जाता है और वो काम करते हैं। जो स्पेशल पर्पस व्हीकल बना के पैसे उनको देकर लोकल लेवल पे काम करवाया जाता है वो म्यूनिसिपैलिटीज और ग्राम पंचायतों के अधिकारों को कहीं ना कहीं इन्फ्रिंज करते हैं। अगर कुछ लोगों को छोड़ दिया जाए जो decentralisation को एडवोकेट करते हैं लगातार पॉलिटिकल एरेना में या फिर सिविल सोसाइटी में, उनको छोड़कर किसी को भी इस बात की खास चिंता नहीं रहती कि ज़्यादा से ज़्यादा सेंट्रलाइजेशन जब इंश्योर किया जाएगा तो लोगों के कंसर्न कहीं ना कहीं दरकिनार होते चले जाएंगे। इसीलिए जब भी लोकल गवर्नमेंट्स के अधिकारों में कटौती की जाती है तो किसी को कुछ खास आपत्ति होती नहीं, बल्कि समटाइम्स तो जो सिटीजन्स हैं वो उसको welcome भी करते हैं कि अच्छा ये लोकल गवर्नमेंट्स को अधिकार नहीं दिए जा रहे हैं। आखिर लोगों का नोशन लोकल गवर्नमेंट को लेकर ऐसा है क्यों? क्योंकि लोगों को ऐसा लगता है कि लोकल गवर्नमेंट के लेवल पे बहुत ज़्यादा करप्शन होता है, और जब सेंट्रलाइजेशन होता है तो उन्हें ऐसा लगता है कि सेंट्रल लेवल पे जब काम होगा तो ज़्यादा अच्छा होगा, पैसा जब नीचे आएगा तो ये जो लोकल अथॉरिटीज़ हैं वो उस पैसे को खा जाएंगे और उसका इस्तेमाल उनके हितों को पूरा करने के लिए नहीं होगा। तो मुद्दा अब करप्शन पर आ गया है। जो लोकल गवर्नमेंट्स हैं उनके बारे में ऐसा आरोप लगाया जाता है कि वो बहुत ज़्यादा करप्ट हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि जो क्रिमिनल एलिमेंट्स हैं या कॉन्ट्रैक्टर्स हैं वो लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस में बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। बहुत ज़्यादा पैसा चूंकि लोकल गवर्नमेंट्स को मिलता है, that's why वो उसकी ओर अट्रैक्ट भी होते हैं। वो इलेक्शंस जीतने के लिए वोटर्स को ब्राइब करते हैं और जो डिफरेंट ग्रुप्स हैं उनके साथ डील्स करके इलेक्शंस जीत लेते हैं। फर्दरमोर, जो हायर ऑफिशियल्स होते हैं जिनको एमएलएस की ओर से पोस्ट कर दिया जाता है, वो भी कई बार ब्राइब्स लिया करते हैं किसी भी प्लान को या प्रोजेक्ट को क्लियर करने के लिए या फिर जो एस्टिमेट है उसे क्लियर करने के लिए। मान लीजिए कोई तालाब बनाया जाना है तो लोकल गवर्नमेंट की ओर से ये बोला जाता है कि इस तालाब को बनाने में पाँच लाख रुपए या दस लाख रुपए का खर्च आ जाएगा, तो उसे क्लियर ही नहीं करते, बोलते हैं दस लाख का खर्च नहीं आएगा, यहाँ तो केवल दो लाख का खर्च आएगा। तो उसे क्लियर करने के लिए आप उनको कुछ पैसे दे दीजिए, वो उसे क्लियर कर देंगे। तो यहाँ पर भी इस लेवल पे भी ब्राइबरी चलती है, करप्शन चलता है। इसीलिए आप देखिए तो करप्शन की एक चेन तैयार हो जाती है जिसमें हर लेवल के ऑफिशियल्स इन्वॉल्व पाए जाते हैं। फिर भी ऐसे कोई एविडेंसेस नहीं है जो ये दिखाते हों कि decentralisation की वजह से करप्शन हो रहा है। करप्शन, करप्शन हो रहा है क्योंकि लोगों का माइंडसेट करप्ट है, क्योंकि करप्शन को रोकने के लिए इनफ मेजर्स नहीं लिए गए हैं। Decentralisation की वजह से करप्शन नहीं हो रहा है। जो डिसेंट्रलाइज्ड करप्शन है वो वास्तव में एक्सपोज करना ज़्यादा आसान होता है। लोकल लेवल पे लोगों की निगाह होती है, अगर कोई व्यक्ति करप्शन कर रहा है तो पकड़े जाने की संभावना ज़्यादा होती है। अगर हायर अथॉरिटीज करप्शन करते हैं तो उनके पकड़े जाने की संभावना बहुत कम होती है। लेकिन फिर भी लोगों को ऐसा लगता है कि लोकल लेवल पे ज़्यादा करप्शन हो रहा है because local level पे करप्शन ज़्यादा विजिबल होता है। जैसे कि कई बार ऐसा आपको सुनने में आता है कि दिल्ली में बहुत ज़्यादा क्राइम्स होते हैं। क्राइम्स दिल्ली में नो डाउट होते हैं, बट अन्य जगहों पर भी क्राइम्स होते हैं। विजिबिलिटी दिल्ली में ज़्यादा होती है, वहाँ पर मीडिया ज़्यादा विजिलेंट है, जो इश्यूज हैं वो दबते नहीं हैं, उभर कर आ जाते हैं। जबकि कई सारे लेवल्स पे या कई सारे एरियाज में जो क्राइम्स होते हैं वो तो लोगों के सामने ही नहीं आ पाते, उनको कई बार दबा दिया जाता है। तो विजिबिलिटी जब कहीं ज़्यादा होती है तो हमें लगता है कि वो चीज़ वहीं ज़्यादा हो रही है। बिल्कुल वैसे ही लोकल लेवल पे करप्शन ज़्यादा पकड़े जाते हैं, that's why लोगों के अंदर ये नोशन आ गया है कि लोकल लेवल पे करप्शन ज़्यादा होता है। करप्शन तो हर लेवल पे हो रहा है और इस नाम पर आप decentralisation को रोक नहीं सकते, आपको करप्शन को रोकना होगा, उसके लिए मेजर्स लेने होंगे, बजाय इसके कि आप decentralisation को ही जियोपार्डाइज कर दें।
आप करप्शन को रोकने के लिए क्या कर सकते हैं? सबसे पहले सबसे पहले तो जो ग्राम सभा है और जो वार्ड कमिटीज हैं उन्हें रिवाइटलाइज करना होगा, उनको रिस्ट्रक्चर करना होगा, ज़्यादा इंपावर करना होगा। आखिर कॉन्स्टिट्यूशनल डेफिनेशन क्या होती है ग्राम सभा की? ग्राम सभा क्या होती है? आप ही बताइए ग्राम सभा क्या होती है। ग्राम सभा एसोसिएशन होता है वोटर्स का, सभी वोटर्स मिलकर ग्राम सभा का निर्माण करते हैं। अब सभा का मतलब क्या होता है आप लोगों को भी पता होगा। सभा का मतलब होता है मीटिंग। जब लोग आपस में मिलकर मीटिंग करते हैं तो उसे ही कहा जाता है सभा। इसीलिए ग्राम सभा में जो एक सेंटर थीम आ जाती है वो ये है कि ग्राम सभा मिलती कितनी बार है। ग्राम सभा मिलती है तो उसे ही डेमोक्रेसी का स्ट्रांग होना मान लिया जाता है। कॉस्मेटिक रिफॉर्म से ये नहीं होगा कि हम जो ग्राम सभा की मीटिंग हो रही है उसको वीडियोग्राफी कर लेंगे तो डेमोक्रेसी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगी, इससे काम नहीं बनेगा। ग्राम सभा के साथ कंसल्टेशन हो वेरियस इंपॉर्टेंट इश्यूज पर, कुछ ऐसे मैकेनिज्म डेवलप किए जाएं कि लोग डिस्कशंस में पार्टिसिपेट कर सकें। आप जो टेक्नोलॉजीज हैं उनका इस्तेमाल कर सकते हैं, शॉर्ट मैसेज सर्विस ऑप्ट की जा सकती है, सोशल मीडिया के जरिए ग्रुप्स बनाए जा सकते हैं जहां पर लोग अपना ओपिनियन शेयर कर सकें वेरियस इश्यूज पर जो ग्राम सभा रेस कर रही है। तो इससे उनका इन्वॉल्वमेंट बढ़ेगा और ये हमारी डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करेगा। ग्राम सभा की मीटिंग की वीडियोग्राफी करना ये हमारी डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन नहीं करेगा। दूसरा काम, जो लोकल गवर्नमेंट है उनके स्ट्रक्चर को भी स्ट्रेंथन करना होगा। उनको बहुत ज़्यादा काम दे दिया जाता है बिना इस बात की चिंता किए कि उनके पास उतने लोग हैं कि नहीं है वो काम करने के लिए, क्या उनके पास उतनी इफिशियंसी है या नहीं है। अगर आप ग्राम सभा को ज़्यादा काम सौंप रहे हैं, म्यूनिसिपैलिटीज़ को ज़्यादा काम सौंप रहे हैं, तो आप उनको उतने रिसोर्सेज भी प्रोवाइड करवाइए। जो लोकल गवर्नमेंट हैं उन्हें स्टेट डिपार्टमेंट को अकाउंटेबल बनाना चाहिए। इसके लिए ज़रूरी है कि वो अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड करवाएं, करप्शन फ्री सर्विस दें, और इसके लिए सर्विस लेवल एग्रीमेंट हो सकता है स्टेट्स के साथ कि हम ये काम करेंगे, आप इसके लिए हमें ये फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाइए। तो ये दूसरा काम हो सकता है लोकल गवर्नमेंट की एफिशिएंसीज को एनहेंस करने के लिए। तीसरा काम, देखिए, ग्राम पंचायत को हम तब तक अकाउंटेबल नहीं बना सकते जब तक कि उन्हें लोकल टैक्सेशन की अथॉरिटी ना दी जाए। लोकल टैक्सेशन की अथॉरिटी देने से वो अकाउंटेबल कैसे बन जाएंगे, अब ये भी सवाल पैदा होता है। देखिए, लोकल गवर्नमेंट अक्सर प्रॉपर्टी टैक्सेस को कलेक्ट करने में रिलेक्टेंट रहते हैं, वो नहीं कलेक्ट करना चाहते और ना हो ना ही वो यूजर चार्जेस लेना चाहते हैं। इसका कारण क्या है? देखिए, इसके दो नुकसान होते हैं। पहली बात तो अगर आप लोगों से पैसा वसूलेंगे, चाहे वो प्रॉपर्टी टैक्स हो या यूजर चार्जेस हो, तो बाद में आपको वोट लेने में दिक्कत होगी कि आप तो पैसे वसूलते हैं। दूसरी बात कि अगर आप लोगों से पैसा लेंगे तो आपको लोगों के प्रति ज़्यादा अकाउंटेबल रहना होगा। अभी तो आप मान लीजिए कोई अथॉरिटी है वो करप्शन करती है, लोकल लेवल पे कोई अथॉरिटी करप्शन कर रही है, तो लोगों को ऐसा लगता है तो सरकार का पैसा खा रहे हैं। लेकिन अगर वो लोगों से टैक्स वसूलेंगे और फिर करप्शन करेंगे तो लोगों ज़्यादा निगाह रखेंगे, सोशल ऑडिट ज़्यादा बढ़ जाएगा, लोगों को ऐसा लगेगा यार ये तो हमारा पैसा खा रहे हैं।
तो इस स्थिति में उनको ज़्यादा अकाउंटेबल रहना होगा। कहने का मतलब यह है कि अगर हम चाहते हैं कि ग्राम पंचायतें ज़्यादा अकाउंटेबल रहें तो आप उनको टैक्स अवेल करने की अथॉरिटी दीजिए। जब वो लोगों से टैक्स लेंगे तो लोग उनके ऊपर निगाह रखेंगे, करप्शन वैसे ही रुक जाएगा। लोग अपना पैसा किसी को खाने नहीं देते, ठीक है। तो करप्शन रोकने में टैक्स का वसूला जाना ये बहुत ही की रोल प्ले कर सकता है। अब आइए इस पूरे इशू पर एक असेसमेंट करते हैं, क्या निकल के आ रहा है। देखिए, इंडिया का जो एफर्ट है decentralisation को लेकर, वो इंडिया की डेमोक्रेसी को डिपेंड करने का एक सबसे बड़ा एक्सपेरिमेंट है। Decentralisation डेमोक्रेसी में अक्सर बड़ा मेसी हो जाता है, इतना ज़्यादा लेयर्स लेयर्स तैयार हो जाते हैं, फिर समझ में नहीं आता कौन कौन सा काम कर रहा है। जो क्रिमिनल पॉलिटिशियंस होते हैं वो ऑपरेट करने लग जाते हैं, बहुत ज़्यादा पैसा वो बीच में उसका गबन कर लेते हैं। तो जो करप्ट लोकल गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनको ट्रैक करने के लिए हायर लेवल पर देखिए प्रॉब्लम आती है, और हम चाहते हैं कि प्रॉब्लम रुके तो हमें लोकल लेवल पर जो अथॉरिटीज़ हैं उनको अधिकार देना होगा। लोकल लेवल पर करप्शन को ट्रैक करना आसान होता है कंपैरिजन टू हायर लेवल। इसीलिए अब ये जिम्मेदारी हमारे ऊपर होगी कि हम इस पूरे स्ट्रक्चर को और स्ट्रॉन्ग करें, एक रोबस्ट डेमोक्रेटिक कल्चर स्ट्रेंथन करें जहां पर लोकल अथॉरिटीज़ को ज़्यादा अधिकार हों, वो लोगों के प्रति ज़्यादा अकाउंटेबल हों, करप्शन को अवॉइड किया जा सके। तो ये पूरा असेसमेंट हमने इस पूरे इशू पर किया। लास्ट में टॉपिक को कंक्लूड कर देते हैं। देखिए, हम यहाँ पर, हमें यहाँ पर वॉर्न रहना होगा। अगर हम हायर लेवल पे जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं उनको ये नहीं बोलेंगे कि आप हमें हमारी जिम्मेदारी सौंपिए, तो वो कभी भी हमें हमारे अधिकार नहीं देंगे। अगर आप ये बोलेंगे कि हम खुद को बेहतर तरीके से गवर्न कर सकते हैं, तभी वो हमें खुद को गवर्न करने का अधिकार देंगे। इसीलिए इंपॉर्टेंट है कि हम हायर लेवल पे जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, अथॉरिटीज़ हैं, उनसे बोलें कि आप लोकल लेवल की अथॉरिटीज़ को अधिकार दें, हम उन्हें अपने प्रति अकाउंटेबल बनाएंगे, वो हमारे लिए काम करेंगे, आप बहुत ज़्यादा इंटरवीन मत करिए, तभी जाकर हम एक रोबस्ट, एक रिस्पॉन्सिबल लोकल गवर्नमेंट स्टैब्लिश कर पाएंगे। तो ये पूरा टॉपिक हमने यहाँ पर कवर किया। एक क्वेश्चन यहाँ पर आपके लिए मेंस का है। Sometimes it is argued that democratic decentralisation is barely alive in India. कई बार ऐसा आर्ग्यूमेंट दिया जाता है कि इंडिया में डेमोक्रेटिक decentralisation अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है। Critically analyse the issues associated with the weakening of local self government and extract possible solution. आप बताइए कि ऐसे कौन से इश्यूज हैं जो कि लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के कमजोर होने से जुड़े हुए हैं और आपके हिसाब से क्या सोल्यूशन हो सकता है। क्योंकि क्वेश्चन के दो इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं, इसीलिए आप इस क्वेश्चन को 250 शब्दों में ट्रैक करिए।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.